अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज की हमारी न्यू recipe है Sambar masala powder homemade. बहुत ही कम समय यानी 10 मिनट में ये पाउडर बनकर आपको रेडी होगा। इस sambar powder को आप स्टोर करके यूज़ भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं recipe स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ लाइक share comment और subscribe करें। Homemade sambar masala powder बनाने के लिए हमें चाहिए सूखी लाल मिर्च, धनिया, Urad dal, मेथी, ज़ीरा, Chanadal, चावल, काली मिर्च और करी पत्ता। और हमें चाहिए राया। इन सबको हम फ्राइंग पैन में डाल देंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए हल्के धीमी आंच में भून के ले लेंगे। दो से तीन मिनट स्लो फ्लेम पे भूनने के बाद हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। ज़्यादा हम इसे ठंडा होने के लिए नहीं रखेंगे वरना पाउडर सही से नहीं पीसा जाएगा, इसलिए हल्का गर्म रहने पर ही हम इसे पीसेंगे। इसमें हम थोड़ी सी हल्दी ऐड करेंगे और थोड़ा सा Hing ऐड करेंगे। Hing ज़रूर से ऐड करिए, इससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा सांभर खाने से और सांभर में अलग सा फ्लेवर भी आएगा। इसे हमने स्मूथ अच्छी तरह पाउडर पीस के रेडी कर लिया है। ये थी आज की हमारी new recipe sambar masala powder homemade. आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताएं और मेरे चैनल पे आप लोग नए हैं तो प्लीज़ लाइक share comment और subscribe करें। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।